फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज इस वीडियो में ज्ञान बिंदु GS Accademy का Bihar Police स्पेशल आधुनिक_भारत के इतिहास का पार्ट टू देखने वाले हैं। मॉडर्न हिस्ट्री का यह पार्ट टू रहने वाला है। पार्ट वन में एक से लेकर के 120 तक के प्रश्नों को हमने कंप्लीट करवा दिया था। इसमें जो टोटल प्रश्न दिए गए मॉडर्न हिस्ट्री से संबंधित चार सौ सड़सठ, जिसे हम पार्ट बाय पार्ट कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। एक सौ इक्कीस नंबर प्रश्न से, किसके शासनकाल में आंग्ल बर्मा युद्ध लड़ा गया था? किसके शासनकाल में आंग्ल बर्मा युद्ध लड़ा गया था? आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था अठारह सौ चौबीस से अठारह सौ छब्बीस के बीच लॉर्ड एमहर्स्ट के समय। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी। किसके शासनकाल में अठारह सौ चौबीस ईस्वी में बैरकपुर का सैन्य विद्रोह हुआ था? अठारह सौ चौबीस ईस्वी में बैरकपुर का सैन्य विद्रोह लॉर्ड एमहर्स्ट के समय। लॉर्ड एमहर्स्ट के समय। माथे पर जातीय चिन्ह न लगाने तथा कानों में बालियां पहनने देने पर बेलौर के सैनिकों ने किसके शासनकाल में विद्रोह किया था? इसका राइट आंसर आप लोग बताइएगा। Lord William Bentinck, Lord Hasting या लॉर्ड एमहर्स्ट, उपयुक्त में से कोई नहीं। एक सौ तेईस नंबर प्रश्न का आंसर आप लोग कमेंट करके बताएंगे। अठारह सौ तीन ईस्वी में मद्रास का गवर्नर कौन था? अठारह सौ तीन ईस्वी में मद्रास का गवर्नर कौन था? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक था। किस एक्ट के द्वारा बंगाल के गवर्नर को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया? भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस के द्वारा। और प्रथम गवर्नर जनरल कौन बना था भारत का? तो Lord William Bentinck. Question number एक सौ छब्बीस, ठग किसकी पूजा करते थे? ठग जो थे किसकी पूजा करते थे? ठग पूजा करते थे देवी काली की। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। बेंटिक ने कलकत्ता में कलकत्ता मेडिकल कॉलेज की स्थापना कब की थी? कलकत्ता मेडिकल कॉलेज की स्थापना लॉर्ड विलियम बेंटिक ने कब की थी? ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ पैंतीस ईस्वी में। किसकी अनुशंसा पर अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया? लॉर्ड मैकाले के किसकी अनुशंसा पर अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया? इसका जो आंसर दिया गया एक सौ अट्ठाईस नंबर प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी दिया गया, जो कि गलत है। ध्यान रखिएगा, लॉर्ड मैकाले इसका राइट आंसर होगा। मैकाले के अनुशंसा पर अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया था। बिल्कुल right answer option number A होगा, ना कि सी होगा। बेंटिक द्वारा भारतीयों को प्रदान किया गया उच्चतम पद था जिसे सात सौ रुपये प्रति माह तनख्वाह मिलती थी। बेंटिक द्वारा भारतीयों को प्रदान किया गया उच्चतम पद था जिसे सात सौ रुपये प्रति माह तनख्वाह मिलती थी। वह कौन सा पद था? तो हो जाएगा सदर दीवान। सदर दीवान। किस चार्टर एक्ट के द्वारा यह निश्चित किया गया कि धर्म, जाति, रंग अथवा जन्म के आधार पर किसी व्यक्ति को कंपनी की सेवा में प्रवेश करने से नहीं रोका जाएगा?
नहीं रोका जाएगा चार्टर एक्ट 1833 के द्वारा। भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? भारत का प्रथम governor general Lord William Bentinck था। बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग था। राजा राम मोहन राय के सहयोग से किसने अठारह सौ उनतीस ईस्वी में सती प्रथा को समाप्त कर दिया? सती प्रथा को समाप्त लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। जो क्वेश्चन इजी रहेगा, मैं आगे बढ़ जाऊंगी। किस धारा के तहत लॉर्ड विलियम बेंटिक ने विधवाओं के सती होने को अवैध घोषित कर दिया? लॉर्ड विलियम बेंटिक ने विधवाओं के सती होने का अवैध घोषित कर दिया। इसका राइट आंसर धारा सत्रह, धारा सत्रह के द्वारा। राजा राम मोहन राय के अलावा और किस शासक ने सती प्रथा पर रोक लगाने का प्रयास किया? राजा राम मोहन राय के अलावा कौन से ऐसे शासक ने सती प्रथा पर रोक लगाने का प्रयास किया? ऑप्शन हो जाएगा ए, अकबर ने। बेंटिक ने किसकी सहायता से 1830 तक ठगी प्रथा को समाप्त कर दिया था? ठगी प्रथा को समाप्त कर्नल स्लीमन के नेतृत्व में, कर्नल स्लीमन के सहायता से। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी होगा। क्वेश्चन नंबर 137, भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता चार्ल्स मेटकॉफ को कहा जाता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए। किसने नरबलि प्रथा पर प्रतिबंध लगाया? नरबलि प्रथा पर प्रतिबंध लॉर्ड हार्डिंग ने। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध 1845-46 किसके शासनकाल में हुई थी? प्रथम आंग्ल सिख युद्ध हुआ था किसके समय काल में? लॉर्ड हार्डिंग के समय में, लॉर्ड हार्डिंग के समय में। और द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध कब हुआ था? अठारह सौ अड़तालीस उनचास में लॉर्ड डलहौजी के समय। सिंध विजय के विषय में यह कथन किसका है? वह अफगानी तूफान की पूछ थी। सिंध विजय के विषय में यह कथन किसका है कि वह अफगानी तूफान की पूंछ थी? ऑप्शन नंबर बी नेपियर का यह कथन है। 1843 के एक्ट फाइव के द्वारा दास प्रथा का उन्मूलन किसके समय में हुआ? 1843 में हुआ था एक्ट फाइव के द्वारा दास प्रथा का उन्मूलन लॉर्ड एलन ब्रो के समय। सिंध का विलय भी किया गया था इसी के समय, लॉर्ड एलन ब्रो के समय 1843 में ही। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध किसके समय में शुरू हुआ था? प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध किसके समय शुरू हुआ था? लॉर्ड ऑकलैंड के समय। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध किसके शासनकाल में समाप्त हुआ? प्रारंभ हुआ था लॉर्ड ऑकलैंड के समय में, समाप्त हुआ था किसके समय में? लॉर्ड एलन बरो के समय। ऑप्शन हो जाएगा ए। किस युद्ध के उपरांत पंजाब का ब्रिटिश शासन में विलय हो गया था? पंजाब का ब्रिटिश शासन में विलय जो हुआ था अठारह सौ उनचास में, तो द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध के समय अठारह सौ अड़तालीस उनचास में चला था, डलहौजी के समय विलय कर लिया गया था।
द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध के दौरान कौन सा युद्ध लड़े गए थे? द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध के समय कौन सा युद्ध लड़े गए थे? रामनगर का युद्ध जो हुआ था 16 नवंबर 1848 को हुआ था। जी बिल्कुल सही दिया गया है। 16 नवंबर 1848 को रामनगर का युद्ध। चिलियावाला का युद्ध 13 जनवरी अठारह सौ उनचास को हुआ था। गुजरात नामक स्थान पर 12 मार्च अठारह सौ उनचास को हुआ था। उपयुक्त में से सभी जो है सही दिया गया है। किस शासक ने सिक्किम पर दो अंग्रेज डॉक्टरों के साथ दुर्व्यवहार का आरोप लगाकर सन 1850 ईस्वी में उस पर अधिकार कर लिया? किस शासक ने सिक्किम पर दो अंग्रेज डॉक्टरों के साथ दुर्व्यवहार का आरोप लगाकर सन 1850 ईस्वी में उस पर अधिकार कर लिया? इसका right answer option number B, Lord Dalhousie. Lord Dalhousie. एक सौ सैंतालीस नंबर प्रश्न, अठारह सौ बावन ईस्वी में एक इनाम कमीशन की स्थापना किसने की थी? अठारह सौ बावन ईस्वी में एक इनाम कमीशन की स्थापना किसने की थी? लॉर्ड डलहौजी ने। व्यापक सिद्धांत किसकी देन थी? लॉर्ड डलहौजी की। व्यापक सिद्धांत लॉर्ड डलहौजी की। ए और बी दोनों में डलहौजी ही दिया गया है। व्यापक सिद्धांत के अंतर्गत किसका विलय सर्वप्रथम किया गया था? 1848 में सबसे पहले सतारा को विलय किया गया था 1848 में। अठारह सौ उनचास में बताइएगा, अठारह सौ उनचास में जैतपुर और संभलपुर को, 1850 में बघाट को, अठारह सौ बावन में उदयपुर को, अठारह सौ तिरपन में झांसी को, अठारह सौ चौवन में नागपुर को, अठारह सौ पचपन में करौली को। कुशासन का आरोप लगाकर किस राज को अंग्रेजी राज में मिला लिया गया था? कुशासन के आरोप में अवध को अठारह सौ छप्पन ईस्वी में। जब अवध पर कुशासन का आरोप लगाया गया था तब वहां का नवाब कौन था? उस समय अवध का नवाब वाजिद अली शाह था, ऑप्शन नंबर ए। अठारहवीं शताब्दी में अवध राज का संस्थापक कौन था? अवध राज का संस्थापक था शहादत खां। शहादत खां। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी ने तोपखाने के मुख्यालय को कलकत्ता से कहाँ स्थानांतरित किया? अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड डलहौजी ने तोपखाने के मुख्यालय को कोलकाता से कहाँ स्थानांतरित किया? इसका right answer option number D हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। एक सौ तिरपन नंबर प्रश्न का आंसर दिया गया है, उपयुक्त में से कोई नहीं। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी ने सेना का मुख्यालय कहाँ स्थापित किया? सेना का मुख्यालय स्थापित किया था कहाँ? तो शिमला में। बिल्कुल राइट आंसर शिमला। शिक्षा में सुधार के लिए लॉर्ड डलहौजी ने वुड डिस्पैच कब लागू किया? वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन में लागू किया गया था। भारत में RAILWAY का जनक किसे माना जाता है? लॉर्ड डलहौजी को। भारत में पहली बार कब बम्बई से थाने के बीच प्रथम एवं प्रथम रेल चलाई गई थी? अठारह सौ तिरपन में चलाई गई थी, पता ही है। अब डेट बताना है। सोलह अप्रैल अठारह सौ चौवन, अठारह मार्च अठारह सौ तिरपन, सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन।
इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट करके बताइएगा। इजी क्वेश्चन है। भारत का प्रथम रेल सर्वप्रथम किसने प्रथम कितने किलोमीटर चला? एक सौ सत्तावन नंबर प्रश्न का जो आंसर दिया गया है या गलत दिया गया है। एक सौ सत्तावन का जो आंसर दिया गया है ऑप्शन नंबर बी जो कि गलत है। आप लोग बताइएगा 18 मार्च अठारह सौ तिरपन या फिर 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को चलाया गया था। भारत का प्रथम रेल सर्वप्रथम कितने किलोमीटर चला? भारत का प्रथम रेल सर्वप्रथम कितने किलोमीटर चला था? इसका right answer option number A चौंतीस किलोमीटर, बिल्कुल राइट आंसर है। नया पोस्ट ऑफिस एक्ट कब पारित हुआ और किसके शासनकाल में हुआ? नया पोस्ट ऑफिस एक्ट कब पारित हुआ और किसके शासनकाल में पारित हुआ? अठारह सौ चौवन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी के समय में। अठारह सौ चौवन ईस्वी में भारत में पहली बार डाक टिकट का प्रचलन किसके शासनकाल में प्रारंभ हुआ? डाक टिकट क्या हो जाएगा? Option number A Lord Dalhousie के समय में। कब स्वतंत्र विभाग के रूप में लोक सेवा विभाग की स्थापना हुई? कब स्वतंत्र विभाग के रूप में लोक सेवा विभाग की स्थापना हुई? तो यह हुआ था अठारह सौ चौवन ईस्वी में। कलकत्ता एवं आगरा के बीच पहली बार लॉर्ड डलहौजी के समय किस वर्ष बिजली से संचालित तार सेवा शुरू हुई? कलकत्ता एवं आगरा के बीच पहली बार लॉर्ड डलहौजी के समय किस वर्ष बिजली से संचालित तार सेवा शुरू हुई? ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। लॉर्ड डलहौजी ने अपनी ग्रीष्मकालीन राजधानी कहाँ बनाई? डलहौजी ने अपनी ग्रीष्मकालीन राजधानी कहाँ बनाई? तो यह बनाई शिमला। अधिकारियों की नियुक्ति हेतु प्रतियोगिता परीक्षा की व्यवस्था किसने की? प्रतियोगिता परीक्षा की व्यवस्था लॉर्ड डलहौजी ने। अठारह ईस्वी में सर्वप्रथम किस भारतीय ने लंदन में हुई सिविल सेवा परीक्षा में सफलता प्राप्त की थी? सफलता प्राप्त की थी सत्येंद्र नाथ टैगोर ने। भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? Lord Canning. ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन नियुक्त भारत का प्रथम वायसराय कौन था? ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन नियुक्त भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह किसके शासनकाल में हुआ? अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह किसके शासनकाल में? तो लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी। किस विद्रोह के बाद प्रशासनिक सुधार के अंतर्गत भारत का शासन कंपनी के हाथों से सीधे ब्रिटिश सरकार नियंत्रण में ले लिया था? अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के बाद। 169 का आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? 169 का जो आंसर दिया गया है ऑप्शन नंबर सी दिया गया है।
जो कि गलत है। गलत है। किस विद्रोह के बाद प्रशासनिक सुधार के अंतर्गत भारत का शासन कंपनी के हाथों से सीधे ब्रिटिश सरकार के नियंत्रण में ले लिया गया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इसका आंसर दिया गया ऑप्शन नंबर सी, जो कि गलत है। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए होगा। अठारह सौ इकसठ ईस्वी में उच्च न्यायालय अधिनियम किसके शासनकाल में बनाया गया था? अठारह सौ इकसठ में उच्च न्यायालय अधिनियम किसके शासनकाल में? लॉर्ड कैनिंग के काल में। सन अठारह सौ छियासठ ईस्वी में आगरा में एक उच्च न्यायालय की स्थापना की गई, जिसे अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में कहाँ स्थानांतरित कर दिया गया? कहाँ स्थानांतरित किया गया था? तो इलाहाबाद। इलाहाबाद हाईकोर्ट की स्थापना पूछा जाता है अठारह सौ छियासठ में हुआ था। किसके समय में अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम स्वतंत्र रूप से लागू किया गया? अठारह सौ छप्पन के समय लॉर्ड कौन था? तो लॉर्ड डलहौजी था उस समय। ऑप्शन क्या हो जाएगा? किसके, एक मिनट रुक जाइएगा। किसके समय अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम स्वतंत्र रूप से लागू किया गया? इसका right answer option number A Lord Canning होगा। किसके समय अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम स्वतंत्र रूप से लागू किया गया? तो लॉर्ड कैनिंग के समय। भारत में पहला कानूनी विधवा विवाह सात दिसंबर अठारह सौ छप्पन को ईश्वरचंद विद्यासागर की देखरेख में कहाँ हुई? भारत का पहला कानूनी विधवा विवाह सात दिसंबर अठारह सौ छप्पन ईस्वी को ईश्वरचंद विद्यासागर की देखरेख में कहाँ हुई? कलकत्ता में, ऑप्शन नंबर ए। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में किसके समय में महालेखा परीक्षक पद का सृजन किया गया, जो स्वतंत्रता के बाद नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कहलाया? अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में किसके समय में महालेखा परीक्षक पद का सृजन किया गया, जो स्वतंत्रता के बाद नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कहलाया? ऑप्शन नंबर सी अठारह सौ सत्तावन ईस्वी लॉर्ड कैनिंग। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन के समय लॉर्ड कैनिंग ही था, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। किस अधिनियम के तहत मुगल सम्राट के पद को समाप्त कर दिया गया? मुगल सम्राट के पद को समाप्त भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अंठावन के द्वारा। व्यापक सिद्धांत को किसके शासनकाल में समाप्त कर दिया गया? व्यापक सिद्धांत को समाप्त किया गया लॉर्ड कैनिंग के समय। इंडियन काउंसिल एक्ट कब पारित हुआ तथा पोर्टफोलियो प्रणाली कब लागू की गई? पोर्टफोलियो प्रणाली कब लागू किए की गई? अठारह सौ इकसठ होना चाहिए। एक सौ सतहत्तर नंबर प्रश्न का आंसर हाँ ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ इकसठ ईस्वी में। मैकाले द्वारा प्रारूपित दंड संहिता को कब कानून बनाया गया? मैकाले द्वारा प्रारूपित दंड संहिता को कब कानून बनाया गया? अठारह सौ अंठावन ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी दिया गया है। अपराध विधान संहिता कब लागू की गई? कोई क्वेश्चन में डाउट होता है, कंफ्यूजन होता है तो आप लोग कमेंट करिएगा। जहाँ पे गलत लगेगा मैं आप लोग को बताते चलूँगी, फिर भी कोई क्वेश्चन छूट जाता है, गलत हो जाता है तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे। अपराध विधान संहिता कब लागू की गई? अपराध विधान संहिता कब लागू की गई? तो यह लागू की गई थी अठारह सौ अंठावन ईस्वी में।
किस अंग्रेज अधिकारी ने बहावी आंदोलन का दमन किया था? बहावी आंदोलन का दमन लॉर्ड एल्गिन ने। किसने अफगानिस्तान के संबंध में अहस्तक्षेप की नीति अपनाई जिसे शानदार निष्क्रियता के नाम से जाना जाता है? Option number A Lord Lawrence. किसने हेनरी कैंपबेल के नेतृत्व में एक अकाल आयोग का गठन किया? किसने हेनरी कैंपबेल के नेतृत्व में एक अकाल आयोग का गठन किया? तो यह गठन किया था Lord Lawrence. Option number A. किसके शासनकाल में भारत एवं यूरोप के बीच प्रथम समुद्र टेलीग्राफ सेवा शुरू की गई? किसके शासनकाल में भारत एवं यूरोप के बीच प्रथम समुद्र टेलीग्राफ सेवा शुरू की गई? तो यह शुरू किया गया था Lord Lawrence. Option number A दिया गया है। नेक्स्ट है, लॉर्ड मेयो ने कब अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना की? लॉर्ड मेयो ने कब अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना की? ऑप्शन नंबर सी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। लॉर्ड मेयो के शासनकाल में किस वर्ष कृषि विभाग की स्थापना की गई? कृषि विभाग की स्थापना अठारह सौ अठारह सौ पचहत्तर, अठारह सौ बहत्तर में की गई थी, अठारह सौ बहत्तर में की गई थी। भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में किसके शासनकाल में हुआ था? लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुआ था अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। एक अफगान शेर अली अफरीदी आठ फरवरी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी को किस अंग्रेज अधिकारी को चाकू मारकर हत्या कर दी? चाकू मारकर हत्या लॉर्ड मेयो की। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। 188 किसने यह घोषणा की थी कि मेरा उद्देश्य करों को हटाना तथा अनावश्यक वैज्ञानिक कार्रवाइयों को बंद करना है? किसने यह घोषणा की थी कि मेरा उद्देश्य करों को हटाना तथा अनावश्यक वैज्ञानिक कार्रवाइयों को बंद करना है? ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, लॉर्ड नॉर्थब्रुक। पंजाब को कूका आंदोलन के समय किस ब्रिटिश अधिकारी का शासन था? पंजाब के कूका आंदोलन के समय, कूका आंदोलन अठारह सौ इकतीस बत्तीस में चला था, उस समय ब्रिटिश अधिकारी कौन था? Lord Northbrook. एक प्रसिद्ध उपन्यासकार, निबंधकार एवं साहित्यिक ज्ञान की वजह से साहित्य कोश में इसे ओवर मेरिडिये के नाम से जाना जाता है। ओवर मेरिडिये के नाम से किसे जाना जाता है? तो लॉर्ड लिटन को। लिटन ने किसकी अध्यक्षता में अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में अकाल आयोग का गठन किया? लिटन ने किसकी अध्यक्षता में अकाल आयोग का गठन किया? तो यह गठन किया था रिचर्ड स्ट्रैची के नेतृत्व में। एक जनवरी अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी को ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया को कैसर ए हिंद की उपाधि सम्मानित करने के लिए किसका आयोजन किया गया?
दिल्ली दरबार का ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, दिल्ली दरबार। किस अंग्रेज अधिकारी ने 1878 ईस्वी में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पारित कर भारतीय समाचार पत्रों पर कठोर प्रतिबंध लगा दिए? कठोर प्रतिबंध किसने लगाया था? तो लॉर्ड लिटन ने। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। विशेषकर किस राष्ट्रवादी समाचार पत्र पर प्रतिबंध लगाने के लिए यह एक्ट पारित किया गया था? वर्नाक्यूलर वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट जो लाया गया था किसके लिए लाया गया था यह बताना है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number A, Som Prakash. Som Prakash Ishwarchandra Vidyasagar की यह प्रमुख पत्रिका थी। किस समाचार पत्र ने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट 1878 का समर्थन किया? किस समाचार पत्र ने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट 1878 का समर्थन किया? इसका right answer option number B हो जाएगा, पायनियर ने। भारतीय सशस्त्र अधिनियम कब पारित हुआ था? भारतीय शस्त्र अधिनियम कब पारित हुआ था? 1878 ईस्वी में। किसने सिविल सेवा परीक्षाओं में प्रवेश की अधिकतम उम्र 21 से घटाकर 19 वर्ष कर दी थी? किसने सिविल सेवा परीक्षाओं में प्रवेश की अधिकतम उम्र 21 से घटाकर 19 वर्ष कर दी थी? 19 वर्ष किसने किया था बताइएगा? लॉर्ड लिटन ने। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी। नेक्स्ट है, लिटन ने किस जगह मुस्लिम एंग्लो प्राच्य महाविद्यालय की स्थापना की? लिटन ने किस जगह मुस्लिम एंग्लो प्राच्य महाविद्यालय की स्थापना की? Option number C, Aligarh. किस ब्रिटिश अधिकारी ने तत्कालिक प्रधानमंत्री ग्लैडस्टोन के परामर्श से सन अठारह सौ बिरासी ईस्वी में लगे वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को समाप्त कर दिया? अठारह सौ बिरासी ईस्वी में समाप्त किया लॉर्ड रिपन ने। स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? तो लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। किसके शासनकाल में अठारह सौ इक्यासी में सर्वप्रथम नियमित जनगणना हुई? नियमित जनगणना अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन के समय। जनगणना कितने वर्ष के अंतराल पर की जाती है? जनगणना जो है कितने वर्ष के अंतराल पर? दस वर्ष के अंतराल पर। Option number A. किस ब्रिटिश अधिकारी ने सिविल सेवा में प्रवेश की अधिकतम आयु सीमा पुनः 19 वर्ष से बढ़ाकर 21 वर्ष कर दी? पुनः कर दिया था लॉर्ड रिपन ने 19 वर्ष से बढ़ाकर के 21 वर्ष। अठारह सौ इक्यासी के जनगणना में किनको नहीं जोड़ा गया था? कहाँ जनगणना नहीं हुई थी? ऑप्शन नंबर सी, हैदराबाद और राजपुताने। हैदराबाद और राजपुताने। सन अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में किसके द्वारा प्रथम कारखाना अधिनियम लाया गया था? प्रथम कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन के समय। प्रथम कारखाना अधिनियम से संबंधित कौन से कथन हैं जो सत्य दिए गए हैं? ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। इसमें सात वर्ष से कम आयु के बच्चों को काम करने पर प्रतिबंध था। जी बिल्कुल, सात से बारह वर्ष के श्रमिकों के लिए नौ घंटे से अधिक कार्य कराया जाना प्रतिबंधित था।
यह एक चाय, कॉफ़ी एवं नील की खेती पर लागू नहीं थी। यह एक चाय, कॉफ़ी एवं नील की खेती पर लागू नहीं थी। इसका right answer option number D दिया गया है। क्वेश्चन नंबर है 207, रिपन के समय में शैक्षिक सुधारों के अंतर्गत किसकी अध्यक्षता में एक आयोग गठित किया गया था? रिपन के समय में शैक्षिक सुधारों के अंतर्गत किसकी अध्यक्षता में एक आयोग गठित किया गया था? Option number B William Hunter. यूरोपियों के विरुद्ध भारतीय न्यायाधीशों द्वारा मुकदमे की सुनवाई के लिए इल्बर्ट विधेयक कब प्रस्तुत किया गया था? इल्बर्ट विधेयक कब प्रस्तुत किया गया था? यह प्रस्तुत किया गया था 2 फरवरी अठारह सौ तिरासी ईस्वी को लॉर्ड रिपन के समय। 2 फरवरी अठारह सौ तिरासी ईस्वी को। अंग्रेज द्वारा इल्बर्ट विधेयक के विरोध में किए गए विद्रोह को किस नाम से जाना जाता है? अंग्रेज द्वारा इल्बर्ट विधेयक के विरोध में किए गए विद्रोह को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे जानते हैं श्वेत विद्रोह के नाम से। ऑप्शन नंबर ए दिया गया है। रिपन को भारत के उद्धारक की संज्ञा किसने दी? रिपन को भारत के उद्धारक की संज्ञा किसने दी? Option number C Florence Nightingale ने। किसके शासनकाल में तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ और बर्मा को अंतिम रूप से अंग्रेजी राज में मिला लिया गया? तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध अठारह सौ पचासी से लेकर के अट्ठासी तक हुआ था। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Lord Dufferin. Lord Dufferin किसके शासनकाल में 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को बम्बई में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई? लॉर्ड डफरिन के समय। अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में कलकत्ता कॉरपोरेशन अधिनियम किसने बनवाया? अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में कलकत्ता कॉरपोरेशन अधिनियम किसने बनवाया? Option number C Lord Lansdowne ने। ऑप्शन नंबर सी दिया गया है। 213 नंबर प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर सी। अठारह सौ निन्यानवे में तो गवर्नर जनरल वायसराय के पद पर कौन आ गया था? तो कर्जन आ गया था। एक बार इसे आप लोग कंफर्म करेंगे, इसे आप लोग कंफर्म करेंगे क्योंकि अठारह सौ निन्यानवे से लेकर के उन्नीस सौ पाँच तक लॉर्ड कर्जन का क्या था? तो यह शासनकाल था। चलिए इसे आप लोग सुधार करेंगे, कंफर्म करेंगे। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब पारित किया गया? भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब पारित किया गया? ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ चार ईस्वी में। किसके शासनकाल में सर एंटनी मैकडॉनल्ड की अध्यक्षता अकाल आयोग का गठन किया गया? सर एंटनी मैकडॉनल्ड की अध्यक्षता में अकाल आयोग का गठन किया गया। ऑप्शन हो जाएगा A Lord Curzon. Lord Curzon सैन्य अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए कहाँ एक कॉलेज की स्थापना की? लॉर्ड कर्जन सैन्य अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए कहाँ एक कॉलेज की स्थापना की? क्वेटा में। ऑप्शन नंबर ए। दो सौ सोलह नंबर प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? ए ओ ह्यूम के द्वारा। ए ओ ह्यूम के द्वारा। किसके समय में भारत और पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा डुरंड रेखा का निर्धारण हुआ? डुरंड रेखा का निर्धारण भारत और पाकिस्तान नहीं, भारत और अफगानिस्तान के मध्य। भारत और अफगानिस्तान के मध्य। इसका right answer option number A, Lord Lansdowne के समय। द्वितीय कारखाना अधिनियम से संबंधित कथनों में से कौन सा कथन है जो सही दिया गया है? यह अधिनियम लॉर्ड लैंसडाउन के शासनकाल में आया था। जी बिल्कुल, यह सही है। इसका वर्ष अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी था, यह भी सही है। स्त्रियों को ग्यारह घंटे प्रतिदिन से अधिक काम करने पर प्रतिबंध लगाया गया। सप्ताह में एक दिन की छुट्टी की व्यवस्था की गई। इसका right answer option number E हो जाएगा, उपयुक्त में से सभी। भारत को तलवार के बल पर विजित किया गया है और तलवार के बल पर ही इसकी रक्षा की जाएगी, यह कथन किसका है? यह कथन है लॉर्ड एल्गिन द्वितीय की। लॉर्ड एल्गिन द्वितीय किसने अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में भारतीय टंकन और पत्र मुद्रा अधिनियम पारित कराकर अंग्रेजी स्वर्ण मुद्रा को भारत की कानूनी मुद्रा घोषित करा दिया? लॉर्ड कर्जन। किसने अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में भारतीय टंकन और और पत्र मुद्रा अधिनियम पारित कराकर अंग्रेजी स्वर्ण मुद्रा को भारत की कानूनी मुद्रा घोषित कर दिया? Lord Curzon. प्राचीन स्मारक परीक्षण अधिनियम कर्जन के द्वारा कब लाया गया था? प्राचीन स्मारक परीक्षण अधिनियम कर्जन के द्वारा कब लाया गया था? ऑप्शन हो जाएगा बी, 1904 ईस्वी में। 1904 ईस्वी में। भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना किसने की? भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना लॉर्ड कर्जन ने। ऑप्शन हो जाएगा बी। सहकारी उधार समिति अधिनियम कर्जन द्वारा कब लाया गया? सहकारी उधार समिति अधिनियम कर्जन द्वारा कब लाया गया? ऑप्शन हो जाएगा सी, 1904 ईस्वी में। निम्न में से कौन सा कथन कर्जन के बारे में सत्य दिया गया है, सही दिया गया है? लॉर्ड कर्जन के बारे में। इसने कृषि बैंक खुलवाए हैं, सही है। 1901 ईस्वी में कृषि इंस्पेक्टर जनरल की नियुक्ति की। 1905 ईस्वी में पूसा में एक कृषि अनुसंधान संस्था खोली गई। इसका राइट आंसर इनमें से सभी दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 226, किसने किसने गुप्तचर विभाग की स्थापना की थी? गुप्तचर विभाग की स्थापना किसने की थी? लॉर्ड कर्जन। किसके शासनकाल के दौरान कलकत्ता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण किया गया? विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण किसके समय? Lord Curzon. Curzon द्वारा बंगाल विभाजन कब किया गया? बंगाल विभाजन 1905 ईस्वी में। बंगाल विभाजन की घोषणा कब की गई? 19 जुलाई 1905 ईस्वी को घोषणा की गई। स्वदेशी आंदोलन 7 अगस्त 1905 को प्रारंभ किया गया और बंगाल विभाजन लागू कब किया गया? 16 अक्टूबर 1905 को। बंगाल विभाजन की घोषणा कहाँ की गई थी? बंगाल विभाजन की घोषणा कहाँ की गई थी? तो शिमला में। Option number A.
बंगाल विभाजन की योजना किस तिथि से लागू हो गई? लागू हो गई 16 अक्टूबर 1905 ईस्वी को। बंगाल को किन प्रांतों में बांट दिया गया? पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल। पूर्वी बंगाल और असम प्रांत और पश्चिम बंगाल। ऑप्शन हो जाएगा सी, ए और बी दोनों। पूर्वी बंगाल का मुख्यालय कहाँ था? पूर्वी बंगाल का मुख्यालय ढाका। 233 का आंसर बी। पूर्वी बंगाल के मुख्यालय का लेफ्टिनेंट गवर्नर किसे नियुक्त किया गया? पूर्वी बंगाल के मुख्यालय का पूर्वी बंगाल के मुख्यालय का लेफ्टिनेंट गवर्नर किसे नियुक्त किया गया? तो यह नियुक्त किया गया था ब्लूमफील्ड फुलर को। ब्लूमफील्ड फुलर को। गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी के सैनिक सदस्य के अधिकारियों के प्रश्न पर कर्जन का किसके साथ मतभेद हो गया था? मतभेद किसके साथ हुआ था? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सेनापति एंड्रयूज के साथ। लॉर्ड कर्जन अपना त्याग पत्र कब दिया था? अगस्त 1905 ईस्वी में अपना त्याग पत्र दे दिया था। इस, इसको भी आप लोग कंफर्म करेंगे, लॉर्ड कर्जन अपना त्याग पत्र कब दिया था? हालांकि इसका आंसर अगस्त 1905 में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके समय में किचनर परीक्षा को सैनिक प्रशिक्षण में शामिल करके सेना की शुद्ध क्षमता को बढ़ाया गया था? किसके समय में किचनर परीक्षा को सैनिक प्रशिक्षण में शामिल करके सेना की शुद्ध क्षमता को बढ़ाया गया था? इसका right answer option number A, Lord Curzon. Curzon का कार्यकाल कब से कब तक रहा? 1899 से लेकर के 1905 ईस्वी तक। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए। गलत सुमेल को छाटिए, समिति या सिद्धांत व्यक्ति दिए गए हैं। गलत सुमेल, भारत सुधार समिति व्यक्ति दादा भाई नौरोजी, धन निकास सिद्धांत दिया था Dada Bhai Naoroji. British House of Commons के प्रथम सदस्य दादा भाई नौरोजी चुने गए थे। अठारह सौ तिरानवे फरवरी से चुनाव जीता Dada Bhai Naoroji. Option number D जो है गलत दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी ही इसका आंसर दिया गया है। बंगाल विभाजन संबंधित गलत कथन पर विचार कीजिए। लॉर्ड कर्जन ने 20 जुलाई 1905 में बंगाल विभाजन निर्णय की घोषणा कर दिया। बंगाल विभाजन की घोषणा कर दिया। कहीं कहीं 20 जुलाई या फिर 19 जुलाई लिखा हुआ रहता है। 7 अगस्त 1905 कलकत्ता टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई। 17 अक्टूबर 1905 से प्रभावी हुआ था, जो कि गलत है। 16 अक्टूबर को प्रभावी हुआ था। 16 अक्टूबर को प्रभावी हुआ था। बंगाल विभाजन को रविन्द्रनाथ टैगोर के आह्वान पर राखी दिवस शोक दिवस के रूप में मनाया गया था, यह सही दिया गया है। यहाँ पे कहीं कहीं 19 जुलाई तो कहीं 20 जुलाई दिया रहता है। स्वदेशी आंदोलन को डेल्टा इलाकों में किस नाम से जाना जाता है? स्वदेशी आंदोलन को डेल्टा इलाकों में किस नाम से जाना जाता है? तो यह जाना जाता है किस नाम से? वंदे मातरम आंदोलन के नाम से। सर्वप्रथम स्वराज की मांग कहाँ किया गया था?
सर्वप्रथम स्वराज की मांग कहाँ किया गया था? 1906 में कलकत्ता अधिवेशन में। 1906 कलकत्ता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी ने इस अधिवेशन की अध्यक्षता किया था। स्वराज शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो दयानंद सरस्वती ने, स्वामी दयानंद सरस्वती ने, ऑप्शन नंबर ए। किस अधिवेशन से कांग्रेस दो भागों में विभाजित हो गए थे? तो सूरत अधिवेशन में 1907। अनुशीलन समिति से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। स्थापना 24 मार्च 1903 को की गई थी। अनुशीलन समिति स्थापना 24 मार्च 1903 को की गई थी। प्रथम नाथ मित्र अध्यक्ष तथा मुख्यालय कलकत्ता था। प्रथम नाथ मित्र इसके अध्यक्ष तथा मुख्यालय कहाँ था? कलकत्ता था, सही है। सिस्टर निवेदिता इसके कार्यकारिणी सदस्य थी। 1906 में अनुशीलन का प्रथम सम्मेलन कलकत्ता में हुआ था। इसका उद्घोष थी खून का बदला खून। इसका जो आंसर दिया गया है ऑप्शन नंबर सी दिया गया है। सभी जो है सत्य दिए गए हैं। अनुशीलन के अनुशीलन के सदस्य हेमचंद्र कानूनगो किस रूसी क्रांतिकारी से पेरिस में बम बनाना सीखा था? निकोलस फ्रांस्की से। निकोलस फ्रांस्की से। अनुशीलन समिति को कब गैर कानूनी घोषित कर दिया गया? अनुशीलन समिति को कब गैर कानूनी घोषित कर दिया गया? 11 दिसंबर 1908 को, ऑप्शन नंबर बी। दो सौ सैंतालीस का आंसर बी दिया गया है। खुदीराम बोस से संबंधित गलत कथन पर विचार कीजिए। जन्म अठारह सौ नवासी, हबीबपुर, जिला मिदनापुर, बंगाल। मुकदमे का जज कर्नडफ, खुदीराम का वकील कालिदास बोस। फांसी की तारीख 12 अगस्त 1908। इसका जो आंसर दिया गया ऑप्शन नंबर डी दिया गया है। किस दिवस को खुदीराम बोस ने जज किंग्सफोर्ड की गाड़ी पर बम फेंका था? बम कब फेंका था? तो 30 अप्रैल 1908 को। 30 अप्रैल 1908 को। अलीपुर षड्यंत्र केस से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। उपरोक्त में से कौन से कथन है जो सही दिए गए हैं? अदालत में 31 व्यक्तियों को 18 मई 1908 को अवैध शस्त्र रखने के कारण पेश किया गया। उस केस के सरकारी गवाह नरेंद्र नाथ गोसाई था। इस केस में अरविंद घोष छोड़ दिए गए, यह सभी के सभी सही दिए गए हैं। इस केस से बाहर निकल अरविंद घोष ने पांडिचेरी में ऑरविले आश्रम की स्थापना की थी। इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी दिया गया। सभी कथन जो हैं सत्य हैं। विनायक दामोदर सावरकर ने किस वर्ष अभिनव भारत की स्थापना किया था? वी डी सावरकर ने किस वर्ष अभिनव भारत की स्थापना किया था? अभिनव भारत की स्थापना 1904 ईस्वी में किया गया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। हालांकि इसका जो नाम था मित्र मेला संघ, मित्र मेला का जो स्थापना किया गया था 1899 में, इसी का नाम चेंज करके अभिनव भारत कर दिया गया था 1904 ईस्वी में। नेक्स्ट है 11 अप्रैल 1911 को, 11 अप्रैल 1911 को जैक्सन की हत्या के आरोप, आरोप में किसको फांसी नहीं दिया गया? किसको फांसी नहीं दिया गया? अनंत लक्ष्मण कन्हारे को दिया गया, विनायक नारायण देशपांडे को, कृष्ण जी गोपाल कर्वे को, के जी कर्वे को, जबकि शत्रुघ्न प्रसाद को नहीं। Option C.
बाल गंगाधर तिलक से संबंधित गलत कथनों पर विचार करिए। इनका जन्म 23 जुलाई अठारह सौ छप्पन को महाराष्ट्र में हुआ था, सही है। इनके द्वारा अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में दो साप्ताहिक पत्र मराठा, जो कि अंग्रेजी भाषा में, केसरी मराठी में निकाले गए। अठारह सौ तिरानवे में गणपति महोत्सव, अठारह सौ पंचानवे में शिवाजी महोत्सव प्रारंभ किया था। उपयुक्त में से कोई नहीं, इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस वर्ष राजद्रोह के मुकदमा में 18 वर्ष की सजा हुई थी तिलक को? किस वर्ष राजद्रोह के मुकदमा में 18 वर्ष की सजा हुई थी बाल गंगाधर तिलक को? तो ऑप्शन हो जाएगा बी अठारह सौ संतानवे ईस्वी में। किस कालखंड में तिलक मांडले जेल में रहे थे? मांडले जेल में कब रहे थे Bal Gangadhar Tilak? Option number B 1908 से 1914 के बीच। किस वर्ष चापेकर बंधुओं द्वारा प्लेग अधिकारी रैंड एंड रैंड एवं यष्ट की हत्या की थी? किस वर्ष चापेकर बंधुओं द्वारा प्लेग अधिकारी रैंड एवं यष्ट की हत्या की थी? दो सौ छप्पन नंबर प्रश्न का आंसर ऑप्शन है बी बाईस जून अठारह सौ संतानवे को। क्रांतिकारियों के पिता श्याम कृष्ण वर्मा ने लंदन में किस वर्ष इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किया था? लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? तो श्याम कृष्ण वर्मा ने। कहाँ किया था? तो लंदन में। कब किया था वो बताना है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए 1905 में। 1906 में वंदे मातरम नामक समाचार पत्र किसने निकाला था? वंदे मातरम समाचार पत्र बारीन्द्र घोष ने। मुस्लिम लीग से संबंधित गलत कथन पर विचार कीजिए। उपयुक्त में से कोई नहीं। 30 दिसंबर 1906 में नवाब सलीमुल्लाह खां के निमंत्रण पर सम्मेलन हुआ था। इसी सम्मेलन में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना किया गया। इस सम्मेलन की अध्यक्षता वकारुल मुल्क ने किया था। इसका जो आंसर दिया गया option number D. Muslim League का संविधान 1907 में कराची में बना था। इसका प्रथम अधिवेशन कब कहाँ हुआ? मुस्लिम लीग का संविधान 1907 में कराची में बना था। इसका प्रथम अधिवेशन कब कहाँ हुआ था? 260 नंबर प्रश्न का आंसर ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी 1908 में अमृतसर में। मुस्लिम लीग की 1908 अमृतसर प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा किया गया था? सैयद इनाम के द्वारा। सैयद इनाम के द्वारा। मुस्लिम लीग की शाखा लंदन में किस वर्ष खोला गया था? मुस्लिम लीग की शाखा लंदन में किस वर्ष खोला गया था? ऑप्शन नंबर बी 1908। जैक्सन को अनंत कन्हारे ने किस वर्ष गोली मारी थी? जैक्सन को अनंत कन्हारे ने किस वर्ष गोली मारी थी? तो 21 दिसंबर 1909 को। 1911 में दिल्ली में आयोजित भव्य दिल्ली दरबार आयोजन से संबंधित कथनों पर विचार करिए। उपरोक्त में से कौन से कथन हैं जो सही दिए गए हैं?
यह आयोजन इंग्लैंड के राजा जॉर्ज पंचम और रानी मेरी के स्वागत में किया गया था। जी बिल्कुल। इस दरबार में बंगाल विभाजन रद्द किया गया, यह भी सही है। बंगाली भाषा क्षेत्रों को जोड़कर नवीन प्रांत बना। बिहार बंगाल से अलग हुआ। बिहार के साथ उड़ीसा सम्मिलित था। एक अप्रैल 1912 को दिल्ली भारत की राजधानी बनी। इसका जो आंसर दिया गया ऑप्शन नंबर सी। किस वर्ष वायसराय हार्डिंग पर बम फेंका गया? हार्डिंग पर बम कब फेंका गया? तो यह फेंका गया था तेईस दिसंबर 1912 को। तेईस दिसंबर 1912 को। वायसराय हार्डिंग बम कांड से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। उपरोक्त में से कौन से कथन है जो सही दिए गए हैं? रास बिहारी बोस ने दिल्ली में वायसराय हार्डिंग पर बम फेंका, सही है। इस घटना में तेरह व्यक्ति गिरफ्तार किए गए। दीनानाथ सरकारी गवाह बने बनाए गए। दीनानाथ सरकारी गवाह बन गए थे। अमीचंद, बालमुकुंद, वसंत कुमार विश्वास को फांसी दिया गया था। उपरोक्त में से सभी इसका राइट आंसर है। एक नवंबर 1913 में सैन फ्रांसिस्को में किस पार्टी की स्थापना की गई थी? सैन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी की स्थापना की गई थी। गदर आंदोलन से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। उपरोक्त में से कौन से कथन है जो सही दिए गए हैं? कौन से कथन है जो सही दिए गए हैं? एक नवंबर 1913 को गदर पार्टी की स्थापना लाला हरदयाल के नेतृत्व में सैन फ्रांसिस्को में किया गया, सही है। सोहन सिंह भाकना इसके प्रथम अध्यक्ष, लाला हरदयाल प्रथम मंत्री और काशीराम कोषाध्यक्ष थे। एक नवंबर 1913 को गदर को प्रकाशित किया गया जो उर्दू में था। 9 दिसंबर 1913 से यह गुरुमुखी लिपि में छपने लगा था। इस प्रथम इस पत्र के प्रथम पृष्ठ पर छपता था अंग्रेजी राज का कच्चा चिट्ठा। इसका जो आंसर दिया गया ऑप्शन नंबर सी। एक बार फिर से इस क्वेश्चन को आप लोग देख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कुमाता गारू जहाज को बाबा गुरुदत्त सिंह ने किस वर्ष किराए पर लिया था? 1914 में। कैसरे हिंद की उपाधि से महात्मा गांधी को किस वर्ष सम्मानित किया गया था? 1915 ईस्वी में। तीन सौ इक्यावन यात्रियों के साथ कामाटा गा, कामाता गारू जहाज कब हुगली पहुंचा था? हुगली कब पहुंचा था? 28 दिसंबर 1914 को। किस वर्ष कांग्रेस का विभाजन हुआ था? कांग्रेस का विभाजन कब हुआ था? 1907 में हुआ था, पता ही होगा। और लखनऊ 1916 में मिलन हुआ था। क्वेश्चन थोड़ा गलत दिया गया है। विभाजन रद्द हुआ था लखनऊ 1916 में। पूना होमरूल लीग से संबंधित गलत कथन पर विचार कीजिए। पूना होमरूल लीग से संबंधित गलत कथन पर विचार कीजिए। ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त में से कोई नहीं। 28 अप्रैल 1916 को इसकी स्थापना तिलक के द्वारा किया गया। इसके अध्यक्ष जोसेफ बप्टिस्टा और सचिव एन जी केलकर थे। तिलक ने अपनी पत्र मराठा, जो कि अंग्रेजी और केसरी मराठी से प्रचार प्रसार किया। क्वेश्चन नंबर है दो सौ चौहत्तर।
Annie Besant home rule league से संबंधित गलत कथन पर विचार कीजिए। एनी बेसेंट ने 1916 में अय्यार में होम रूल लीग की स्थापना किया। जॉर्ज अरुंडेल को लीग का सचिव बनाया गया। इस लीग का प्रचार प्रसार एनी बेसेंट ने अपने दैनिक पत्र न्यू इंडिया तथा साप्ताहिक पत्र कॉमनवेल्थ द्वारा किया। उपयुक्त में से कोई नहीं, इसका राइट आंसर हो जाएगा। सभी के सभी हैं जो सही दिए गए हैं। किस वर्ष गांधी जी ने अहमदाबाद के साबरमती आश्रम की स्थापना किया था? साबरमती स्थापना कब किया गया था? साबरमती आश्रम की स्थापना 1916 में। गांधी जी ने सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग कहाँ किया था? तो चंपारण में। ऑप्शन हो जाएगा बी, जो इजी रहेगा। गांधी जी ने सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग कहाँ किया था? तो दक्षिण अफ्रीका होगा। भारत की बात अगर की जाए तो जब भारत की अगर बात की जाए तब चंपारण होगा। यहाँ पे भारत नहीं पूछा जा रहा तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है दो सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ सत्रह चंपारण बिहार से संबंधित गलत कथनों पर विचार कीजिए। चंपारण बिहार से संबंधित गलत कथन पर विचार कीजिए। ऑप्शन इसका हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं, सभी के सभी हैं जो सही दिए गए हैं। गांधी जी चंपारण के किसान रामचंद्र शुक्ल से मिलने व व्यवस्था आने का न्योता दिया। एक बार फिर से सुनिएगा, गांधी जी चंपारण के किसान रामचंद्र शुक्ल मिले वह व्यवस्था बता आने का न्योता दिया, बिहार आने का न्योता दिया था। सिंपल सी बात। चंपारण में नील की तिनकठिया खेती जबरन कराया जाता था। नील की खेती का प्रकार कुरतौली और कुस्की कहलाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉन्टेग्यू घोषणा पत्र से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। कौन से कथन है जो सही दिए गए हैं? मॉन्टेग्यू घोषणा पत्र ब्रिटिश सरकार का लक्ष्य भारत में स्वशासन विकसित करना था। स्वशासन धीरे धीरे चरणों में दिया जाएगा। प्रगति के विषय में निर्धारण ब्रिटिश संसद तथा ब्रिटिश सरकार द्वारा किया जाना था। विभिन्न चरणों का निर्धारण भारतीयों द्वारा स्वशासन की दिशा में की गई प्रगति पर निर्भर करेगा। ऑप्शन इसका दिया गया उपरोक्त में से सभी कथन है जो सही दिए गए हैं। एक बार फिर से आप लोग देख लेंगे। भारत का मैग्ना कार्टा मॉन्टेग्यू घोषणा पत्र किस वर्ष लागू किया गया था? मॉन्टेग्यू घोषणा पत्र किस वर्ष? तो हो जाएगा उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। महात्मा गांधी ने अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना किस वर्ष की थी? महात्मा गांधी ने अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना किस वर्ष की थी? 1918 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर ए। गांधी जी ने ट्रस्टीशिप का सिद्धांत किस वर्ष दिया था? ट्रस्टीशिप का सिद्धांत किस वर्ष दिया था? 1918 ईस्वी में। महात्मा गांधी ने किस वर्ष अहमदाबाद मिल मजदूरों के समर्थन में प्रथम बार भूख हड़ताल किया था? भूख हड़ताल 1918 ईस्वी। 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। इस समय पंजाब का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? पंजाब का lieutenant governor sir Michael O'Dwyer, sir Michael O'Dwyer. Jallianwala Bagh में किस भारतीय ने माइकल ओडायर की मदद किया था? हंसराज ने, ऑप्शन नंबर बी, हंसराज ने। जालियांवाला बाग हत्याकांड जांच के लिए नियुक्त आयोग का अध्यक्ष कौन था?
Option number B Motilal Nehru. Motilal Nehru. खिलाफत आंदोलन से संबंधित गलत कथन पर विचार कीजिए। खिलाफत आंदोलन से संबंधित गलत कथन पर विचार कीजिए। ऑप्शन नंबर इसका जो दिया गया है मैं वो बता दूँ, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को समूचे देश में खिलाफत दिवस मनाया गया था। तेईस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस हिंदू मुस्लिम संयुक्त कॉन्फ्रेंस की अध्यक्षता गांधी जी ने किया। रॉलेट एक्ट का विरोध रविंद्रनाथ ने नहीं किया था, यह गलत दिया गया है, किया था। जलियांवाला हत्याकांड एवं खिलाफत संयुक्त समर्थन में गांधी जी ने एक अगस्त उन्नीस सौ बीस को खिलाफत आंदोलन प्रारंभ किया था। कांग्रेस के किस अधिवेशन में असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पास हुआ? असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पास किस अधिवेशन में? तो ऑप्शन नंबर ए दिसंबर उन्नीस सौ बीस नागपुर अधिवेशन। सर्वप्रथम किसको असहयोग आंदोलन में गिरफ्तार किया गया था? असहयोग आंदोलन में सर्वप्रथम किसे गिरफ्तार किया गया था? तो अली मोहम्मद को। गोरखपुर में चौरी चौरा कांड कब हुआ था? तो पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को। पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को, option number C. Question number दो सौ नब्बे, तीन सौ क्वेश्चन मैं इस वीडियो में करवाने वाली हूँ। आगे जो वीडियो आएगा जिसमें एक सौ सड़सठ क्वेश्चन मैं कंप्लीट करवाने वाली हूँ। आप लोग को पहले ही मैंने बताया था, टोटल जो प्रश्न दिए गए थे चार सौ सड़सठ प्रश्न दिए गए हैं। एक सौ सड़सठ प्रश्न रह जाएगा, वो अगले वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट करवा दूंगी। इसका master video study craft channel पे मिल जाएगा। चौरी चौरा कांड से दुखी महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन कब वापस ले लिया था? असहयोग आंदोलन वापस कब ले लिया गया था बताइएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को। कहीं कहीं बारह फरवरी भी दिया रहता है, ध्यान रखिएगा। इसका जो आंसर दिया गया है दो सौ नब्बे नंबर प्रश्न, ऑप्शन नंबर सी। असहयोग आंदोलन स्थगित करते समय गांधी ने कहा था। हम्म, असहयोग आंदोलन स्थगित करते समय गांधी जी कहाँ थे? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बारदोली में। काकोरी कांड से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। काकोरी कांड से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। सभी कथन हैं जो सही दिए गए हैं। नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस को सहारनपुर से लखनऊ सरकारी खजाना लेकर जा रही आठ डाउन्स पैसेंजर को काकोरी नामक स्थान पर लूट लिया। खजाना लूटने का विचार राम प्रसाद बिस्मिल का था। उन्नीस सौ सत्ताईस को सचिंद्र सान्याल को आजीवन कारावास मिला। ममनाथ गुप्ता को चौदह वर्ष की कैद हुई थी। सभी जो है कथन सही दिए गए हैं। अखिल भारतीय महिला संघ की स्थापना कब किया गया? अखिल भारतीय महिला संघ की स्थापना उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी। साइमन कमीशन से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए, कौन से कथन है जो सही दिए गए हैं। हालांकि इसका जो आंसर है ऑप्शन नंबर सी दिया गया है, सभी कथन है जो सही दिए गए हैं।
तीन फरवरी 1928 को यह कमीशन भारत आया, बम्बई में पहुंचा था। इसको व्हाइट मैन कमीशन भी कहते थे। 30 अक्टूबर 1928 को लाहौर में इस कमीशन के विरोध में लाला लाजपत राय मारे गए। साइमन कमीशन का दो दलों ने बहिष्कार नहीं किया था, एक है जस्टिस पार्टी और दूसरा है पंजाब यूनियनिस्ट पार्टी। सभी के सभी हैं जो सही दिया गया है। किस तारीख को सॉन्डर्स मारा गया? सॉन्डर्स कब मारा गया था? ऑप्शन नंबर बी 17 दिसंबर 1928 को। 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को सेंट्रल असेंबली में बम फेंका जब बहस हो रही थी पब्लिक सेफ्टी बिल पर। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी होना चाहिए। एक बार मैं मिला लूँ। दो सौ छियानवे नंबर प्रश्न, ऑप्शन नंबर बी। जब असेंबली में बम फेंका गया उसकी अध्यक्षता कौन कर रहा था? अध्यक्षता कौन कर रहा था? तो विठ्ठल भाई पटेल। विठ्ठल भाई पटेल। कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज की घोषणा किसने की थी? पूर्ण स्वराज की घोषणा जवाहरलाल नेहरू ने, ऑप्शन नंबर बी। प्रथम स्वतंत्रता दिवस कब मनाया गया था? प्रथम स्वतंत्रता दिवस 26 जनवरी 1930 को। आज इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, मार्च 12 मार्च 1930 को गांधी जी अपने समर्थकों के साथ 322 किलोमीटर की यात्रा साबरमती आश्रम से दांडी पहुंचे। किस तारीख को पहुंचे और कितने दिन लगे थे? पहुंचे कब थे? तो 6 अप्रैल 1930 को पहुंचे थे और टोटल 24 दिन लगे थे। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। चलिए 301 नंबर प्रश्न का आंसर आप लोग बताइएगा। आगे तो मैं वीडियो करवाऊंगी, उसमें तो यह क्वेश्चन का आंसर मैं बताऊंगी ही। 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा और कौन सा आंदोलन प्रारंभ किया था? असहयोग, अवज्ञा, भारत छोड़ो या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका कमेंट बॉक्स में आप लोग आंसर बताएंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।